हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपके अपने चैनल नेक्स्ट क्लासेस पर। आज मैं आपको पढ़ाने वाला हूँ machine design का से related chapter design of shaft. इससे पहले हमने आपको पढ़ा रखा है डिजाइन फेल्योर, ठीक है। तो इस उसमें थोड़ी सी फार्मूले बाकी है, फैक्टर ऑफ सेफ्टी वगैरह, और उसमें मैं क्वेश्चन लेकर आता रहूँगा उसका दस दस मिनट पंद्रह पंद्रह मिनट के लिए। और मैं शुरू करता हूँ इस Design Of Shaft के ये चैप्टर, ठीक है। तो Design Of Shaft में क्या होता है, जो पावर ट्रांसमिटेड होता है, जैसे शाफ्ट होता है, शाफ्ट किस लिए यूज किया जाता है? शाफ्ट जो यूज किया जाता है वो पावर ट्रांसमिट करने के लिए यूज किया जाता है। और पावर ट्रांसमिट होता क्या है, पहले शाफ्ट के बारे में नोट कर लेते हैं कि शाफ्ट है क्या भाई, शाफ्ट को कैसे हम लोग थ्योरी के द्वारा किसी को बताएंगे, ठीक है। तो हम बोलेंगे कि a shaft is rotating machine element which is used to transmit power और टॉर्क टू पावर और torque from one place to another, ठीक है। तो इसको नोट कर लेते हैं कि शाफ्ट वगैरह के बारे में, ठीक है, कि शाफ्ट किसे कहते हैं। ये आपका चैप्टर है Design Of Shaft, और इसमें मैं फार्मूले वगैरह प्रूव करवाने वाला हूँ, हर एक प्रकार के फार्मूले मैं प्रूव करवाने वाला हूँ। इसमें मैं क्वेश्चन वगैरह करवाऊंगा आपको, ठीक है। तो निश्चिंत रहिए कि Design Of Shaft से अगर एक भी क्वेश्चन आएगा तो आप सॉल्व कर सकते हैं आसानी से, न्यूमेरिकल में कोई प्रॉब्लम होने नहीं दूंगा, ठीक है। और कमेंट आपके लिए खाली है, कमेंट कर सकते हैं। अगर आपको कोई न्यूमेरिकल फंसा हुआ है तो आप हमारे मेल पर मेल कर सकते हैं। आपको डिस्क्रिप्शन में जाएंगे, यूट्यूब के डिस्क्रिप्शन में, तो वहाँ पर आपको मेरी लिंक दी हुई है सपोर्ट मेल के साथ, ठीक है। चलिए, ये चैप्टर है आपका Design Of Shaft, शाफ्ट बोल सकते हैं या Design Of Shaft, Design of shaft. तो शाफ्ट किससे कहते हैं, शाफ्ट के बारे में नोट कर लेते हैं। A shaft is a rotating element, साथ में नोट करिए, a shaft is a, a shaft is a rotating rotating machine element. A shaft is a rotating machine element which is which is used to which is used to transmit the power or torque from from क्या लिखेंगे, from one place to another. अब हमें पता चल गया कि शाफ्ट जो होता है एक रोटेटिंग मशीन एलिमेंट होता है जिसके द्वारा हम पावर को एक, एक स्थान से दूसरे स्थान तक हम क्या करें, ट्रांसमिट कर सकते हैं। ठीक है, तो एक्चुअली पावर ट्रांसमिशन की व्यवस्था क्या है, किस तरह से हम पावर ट्रांसमिट कर सकते हैं, तो आ, कैसे पावर ट्रांसमिट करते हैं, तो एक हम यूज कर सकते हैं चेन ड्राइव के द्वारा। चेन ड्राइव के द्वारा हम पावर ट्रांसमिट कर सकते हैं, बेल्ट ड्राइव के द्वारा पावर ट्रांसमिट करते हैं, और कोई है चेन ड्राइव, बेल्ट ड्राइव और गियर। गियर को कॉम्बिनेशन, गियर को मतलब गियर के एक दूसरे से कॉम्बिनेशन करके हम पावर को ट्रांसमिट कर सकते हैं, गियर कॉम्बिनेशन। तीन टाइप्स के आपके पावर ट्रांसमिशन है, चेन ड्राइव से कर सकते हैं, बेल्ट ड्राइव से होते हैं, गियर कॉम्बिनेशन और एक शाफ्ट की कपलिंग द्वारा, use by shaft coupling, use by shaft coupling, यानी कि एक शाफ्ट को दूसरे शाफ्ट से कपलिंग करके हम क्या कर सकते हैं, पावर को ट्रांसमिट कर सकते हैं। ये तीन चार है, ठीक है। तो ये मैं आपको बताया गया कि ये shaft is a rotating machine element which is use to transmit the power और torque from one place to another. ये बातें आपको समझ में आई, ठीक है। अब चलिए एक नोट लिख लीजिए। अब हम जानते हैं कि जो भी शाफ्ट होते हैं वो एक्चुअल में जो होता है, जो यूजुअली जो होते हैं सिलेंड्रिकल होते हैं, लेकिन कुछ शाफ्ट जो होते हैं वो स्क्वायर और क्रॉस सेक्शन में भी होते हैं। तो ये सारी चीज़ें आपको नोट करनी पड़ेगी, ठीक है।
तो ये मैं आपको नोट करवा देता हूँ कि क्या है ये सारी चीज़ें। तो नोट आप एक वन लिख लीजिए कि नोट वन क्या है आपका। नोट वन जो है आपका, the shaft are usually cylindrical. बहुत सारे आप, आप ट्रकों में शाफ्ट देखे होंगे, नीचे में लगा होता है, ट्रकों में, फोर व्हीलर गाड़ियों में लगा होता है शाफ्ट वगैरह नीचे में, जो एक दूसरे से जो rear four wheeler and front four front power transmission और rear power transmission four wheeler में आपको मिल जाएंगे, ठीक है। तो शाफ्ट वगैरह मिल जाएंगे। तो नोट वन में आप लिखेंगे कि the shaft are usually cylindrical, the shaft are usually cylindrical, cylindrical, ठीक है। The shaft are usually cylindrical but may be, but may be, but may be क्या होता है, square or cross shaped, square or cross shaped, square भी are cross shaped, the section cross shapes, रुको एक minute, the shaft are usually cylindrical but may be square or cross shaped in, cross shaped in section, in section. कुछ आपको शाफ्ट मिलेंगे सिलेंड्रिकल, ठीक है, कुछ आपको शाफ्ट मिलेंगे जो जिसके क्रॉस शेप्ड इन सेक्शन जो होंगे कुछ अलग तरीके से होंगे, हम्म, इस तरह। कुछ आगे से जो सेक्शन देखोगे, देखोगे आप लोग तो ये कुछ इस तरीके से ये आगे से दिखेगा, इसका क्रॉस सेक्शन जो होगा आ, ये है ट्रायंगुलर क्रॉस सेक्शन में है, और यहाँ पर स्क्वायर भी हो सकता है, बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं, ठीक है, स्क्वायर भी बना सकते हो। आ, ये होलो शाफ्ट भी हो सकता है और ये सॉलिड शाफ्ट भी हो सकता है। तो होलो शाफ्ट के भी फार्मूले वगैरह सब हो प्रूफ होंगे और सॉलिड शाफ्ट के भी फार्मूले प्रूफ्ड होंगे, ठीक है। इतना आप नोट करिए और ये भी नोट कर ले कि they are solid in cross section but they are solid in cross section but, but क्या but, but sometime, but sometimes we use या फिर sometime hollow shaft, shaft are also used, sometimes hollow shaft are also used, ठीक है। नोट्स ये हो वन हो गया, आ, ठीक है। The shaft are usually cylindrical but may be square or cross shaped in section. They are solid, solid in cross section but sometimes hollow shaft are, are also used, ठीक है। मैं ये आपको बताया, नोट्स टू लिखिए आप, मिटाऊं इसे, चलिए आगे ऊपर से मिटाते चलता हूँ और नोट करते चलिए, मिट नहीं रहा है। नोट टू लिखिए। नोट टू क्या है, an axle though similar in shape to the shaft. जो एक्सल होते हैं वो क्या होता है, आ, जो एक्सल और शाफ्ट का जो होता है, आ, शेप जो होता है वो सेम होता है, ठीक है। तो क्या लिखेंगे, an axle though similar in shape to the shaft, an axle, an axle through similar, similar through similar in shape, through similar in shape क्या, to the shaft, to the shaft कि an axle though similar in shape to the shaft is, is a stationary machine element, machine element and is used to, use to transmit, transmit, use for the transmit, use to transmit या फिर transmission of bending moment, use to transmit of bending moment, bending moment only. यानी कि क्या हुआ, जो एक्सल होता है वो जो शेप होता है वो सेम टू सेम शाफ्ट जैसा होता है, बट शाफ्ट जो होता है पावर को ट्रांसमिट करता है और एक्सल जो होता है ओनली वन बेंडिंग मोमेंट को ट्रांसमिट करता है, ठीक है, बेंडिंग मोमेंट वगैरह, ठीक है। It simply act as a support, ये ओनली वन सपोर्ट के लिए होता है। It simply act as a support, support for some rotating, for some rotating, rotating क्या लिखेंगे, body such as, body such as, such as क्या होगा, होस्टिंग ड्रम, होस्टिंग ड्रम जानते होंगे, होस्टिंग ड्रम, होस्टिंग ड्रम, एक कार व्हील, एक कार व्हील, कार व्हील लिख लीजिएगा, ठीक है। और ए क्या, रोप, रोप सेप, और ए रोप, रोप क्या लिखेंगे, सेव, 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 ठीक है। तो चलिए मिटाऊं इसे, चलिए मैं इसे मिटाता हूँ और इसके बाद स्पिंडल का भी नोट कर लीजिए। क्या होता है, spindle is a short shaft that क्या होता है, imparts motion either or a cutting tool, ठीक है। तो जो स्पिंडल होता है वो छोट शॉर्ट्स होता है, शाफ्ट का थोड़ा सा शॉर्ट पार्ट होता है, ठीक है। शाफ्ट तो लंबा होता है बट स्पिंडल जो होता है छोटा होता है, ठीक है, शॉर्ट होता है। और इसका यूज जो हम लोग करते हैं ड्रिल प्रेस स्पिंडल वगैरह, ड्रिल प्रेस स्पिंडल होता है और लेथ स्पिंडल होता है, लेथ वगैरह आप देखे होंगे तो लेथ स्पिंडल होता है, ठीक है। तो इसको भी नोट कर लेंगे। और नोट थ्री आप नोट कर ले, a spindle is a short shaft, मैं बोल दे रहा हूँ, a spindle is a short shaft that imparts motion, ठीक है, either to a cutting tool, ठीक है, either to a cutting tool. Example में नोट कर लेंगे, ड्रिल प्रेस स्पिंडल एंड क्या होगा, लेथ जो होगा स्पिंडल, ठीक है।
समझ में आया? चलिए अब हम शाफ्ट वगैरह बनाएंगे तो क्या शाफ्ट ऐसे ही बन जाएगा? उसमें मटेरियल तो लगेगा ना, मटेरियल का भी चुनाव करेंगे हम लोग, तो मटेरियल किस टाइप का होना चाहिए ये निर्भर करता है, ठीक है। तो क्योंकि पावर ट्रांसमिट करना है, अगर पावर ट्रांसमिशन में मटेरियल शाफ्ट का मटेरियल अच्छा नहीं होगा तो पावर ट्रांसमिशन क्या होगा, वो जब पावर ट्रांसमिट होगा तो क्या होगा, वो शाफ्ट ही ब्रेक डाउन हो जाएगा, ठीक है। बेंडिंग मोमेंट और ट्विस्टिंग मोमेंट, ठीक है, बेंडिंग और टार्क के कारण क्या होगा, वो क्या होगा, एक तो बेंड हो जाएगा, तो बेंडिंग मोमेंट गियर्स वगैरह उस पर लगे होते हैं शाफ्ट में, तो बेंड हो जाएगा। दूसरी बात क्या होगा, ट्विस्टिंग मोमेंट के कारण क्या होगा, टूट जाएगा, वो ब्रेक हो जाएगा ये ट्विस्टिंग मोमेंट, समझ में आ रहा है, ठीक है। तो हम मटेरियल के बारे में सर्च बात कर लेते हैं कि मटेरियल की प्रॉपर्टीज क्या होती है, कि उस टाइप का हम लोग मटेरियल हम यूज करें, ठीक है। तो मटेरियल यूज फॉर शाफ्ट, मिटाऊँ इसे, चलिए मैं इसे मिटाता हूँ। लिखेंगे material use for shaft, used for shaft, material used for shaft. तो लिखेंगे कि the material used to shaft should have following properties. तो प्रॉपर्टीज क्या होती है भाई, मटेरियल की प्रॉपर्टीज क्या क्या हो सकती है? मटेरियल प्रॉपर्टीज, मटेरियल प्रॉपर्टीज तो बहुत होती है, बट इस शाफ्ट के लिए जो प्रॉपर्टीज होनी चाहिए उस मटेरियल में, ठीक है ना, तो वो प्रॉपर्टी मैं लिखवा रहा हूँ, ठीक है। तो इसकी जो होनी चाहिए, उस मटेरियल की जो होनी चाहिए हाई स्ट्रेंथ होनी चाहिए। फर्स्ट आप नोट कर लेंगे, हाई स्ट्रेंथ होनी चाहिए, ठीक है, हाई स्ट्रेंथ होती है होनी चाहिए। गुड मशीनेबिलिटी होनी चाहिए, गुड मशीनेबिलिटी होनी चाहिए, ठीक है, गुड मशीनेबिलिटी होनी चाहिए। तीसरा जो होनी चाहिए लो नोच सेंसिटिविटी फैक्टर होना चाहिए, ठीक है, लो नोच सेंसिटिविटी फैक्टर। ये क्या होता है? Low noise, low noise sensitivity factor, like as stress concentration, like as, अभी समझ में आया, लाइक एज स्ट्रेस कंसंट्रेशन। अभी स्ट्रेस कंसंट्रेशन क्या होता है सर? बाबू स्ट्रेस कंसंट्रेशन जो होता है, मान लो हमने एक शाफ्ट बनाई, ठीक है, ये आपकी सिंपल शाफ्ट है, ठीक है, तो इसमें टेंसाइल और कंप्रेसिव स्ट्रेस लगेगा, टेंसाइल हो सकता है, टेंसाइल हमने लगा दिया, तो भाई टेंसाइल में वो क्या होगा, इधर इधर भी ऐसे होगा, इधर भी ऐसे होगा, लगेगा टेंसाइल स्ट्रेस, ठीक है, कोई बात नहीं। अगर यही शाफ्ट जो होगा था इसमें हम आ, कुछ प्रॉब्लम खड़ी कर दे, देखो इसमें एक छोटा सा इसमें होल हो जाए, ठीक है, तो क्या होगा, ये जो ये जो स्ट्रेस होगा, टेंसाइल स्ट्रेस होगा, कुछ इस तरह से जाएगी, इस तरह से होने जाए, इस तरह से जाएंगे सब, इस तरह से, ये सीधे नहीं जा सकते, ठीक है, इस तरह से जाएंगे, तो क्या होगा, इसके चलते कुछ स्ट्रेसेज और जारी हो जाएंगे, ठीक है, जो इसको ब्रेक करने का कोशिश करेंगे, ठीक है। तो ये हो गया stress stress straight stress straight है, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं होगी, बस इस इस शाफ्ट इस शाफ्ट में दिक्कत जरूर होगी, ठीक है। तो इसमें जो होंगे, it is withstand it is withstand more load than the body, more load than the body which is having non uniform stress, ठीक है, फ्लो लाइंस, ठीक है। तो ये नॉन यूनिफॉर्म स्ट्रेस है, नॉन यूनिफॉर्म है, और ये यूनिफॉर्म स्ट्रेस है, ठीक है। तो ये ज़्यादा लोड वियर कर सकता है, ज़्यादा लोड वियर कर सकता है, ठीक है। आगे में एक और देख लीजिए, कुछ होते हैं शाफ्ट जो होते हैं उसमें स्टेप स्टेप टर्निंग की हुई होती है इस टाइप से, ये शाफ्ट, इस शाफ्ट, ठीक है, इस टाइप की शाफ्ट होती है कुछ, ठीक है। तो यहाँ पर क्या किया जाता है, ये यहाँ पर आ जाता है स्ट्रेसेस, ठीक है। तो इसको हम क्या करते हैं, थोड़ा सा फिलेट कर देते हैं, चैम्फर नहीं फिलेट। चैम्फर किस तरह से होता है, ये होता है सर्कल, यहाँ पर ऐसे कर देता है तो ये चैम्फरिंग हो जाती है, ठीक है, काइड वगैरह भी पढ़ रखा होगा। बट फिलेट क्या होता है, अगर ये है स्क्वायर इस तरह से, इसको कॉर्नर से हम लोग सम रेडियस की इस तरह हम ऐड कर देते हैं, ठीक है। तो ये यहाँ पर क्या कर देंगे हम लोग, कुछ रेडियस का हम कुछ ऐसे हम बना देंगे, तो ये क्या होगा, जो स्ट्रेस होगा वो कुछ ऐसे गुजर के ऐसे जाएगा और यहाँ पर ब्रेक नहीं होगा, और ये क्या होगा, अधिक लोड वियर कर सकता है, ठीक है। तो इस टाइप में मान लो ये इस टाइप का दे दिया शाफ्ट, तो कौन सा इसमें बना लेना यार, ठीक है, अच्छा नहीं बन रहा है यार, क्या हो रहा है, हम्म, ठीक है, एक ये शाफ्ट है और एक ये शाफ्ट है, तो कौन सा अधिक लोड वियर करेगा, कौन सा शाफ्ट प्रेफर होगा, तो ये होगा भैया, इस टाइप का शाफ्ट हम लोग प्रेफर करेंगे, ना कि इस टाइप, इस टाइप का, क्योंकि यहाँ पर क्या है, हाई नोच सेंसिटिविटी है, हाई नोच सेंसिटिविटी है, यहाँ पर है लो नोच सेंसिटिविटी, ठीक है, इसलिए हम लोग इस शाफ्ट का यूज करेंगे। तो आप नोच सेंसिटिविटी आप लोग समझ गए होंगे। चलिए, तो कितने फैक्टर हमने लिखा है, हाँ तीन लिखा है। अब देखिए, हम जानते हैं नोच की बात कर रहे थे, तो हम जानते हैं कि ब्रिटल मटेरियल में जो होता है मोर नोच होता है। ब्रिटल मटेरियल में क्या होता है, ज़्यादा नोच सेंसिटिविटी होती है, बट डक्टाइल मटेरियल में जो होता है लो नोच सेंसिटिविटी होनी चाहिए। इसका मतलब शाफ्ट कैसा यूज करेंगे, डक्टाइल मटेरियल वाली, ठीक है, जिसमें लेस क्या होनी चाहिए, लो नोच सेंसिटिविटी, यानी कि लेस नोच सेंसिटिविटी होनी चाहिए। चलिए आप एक और लिख लीजिए इसमें स्टार बना के, गुड हीट ट्रीटमेंट प्रॉपर्टी, उसमें क्या होनी चाहिए, जो हीट ट्रीटमेंट की प्रॉपर्टी होनी चाहिए वो भी अच्छी होनी चाहिए, ठीक है। तो good heat treatment properties, good heat treatment properties, ठीक है। और नेक्स्ट, नेक्स्ट जो होता है high wear resistance properties, high wear resistance प्रॉपर्टीज। क्यों भाई? अधिक भार सहन कर, सहन करने की प्रॉपर्टीज होनी चाहिए, ठीक है। तो क्यों होनी चाहिए? अरे भाई उस शाफ्ट पर गियर्स भी तो लगे होंगे, और गियर्स के कारण बेंडिंग होगा, ठीक है, गियर्स के कारण वो उसमें क्या होगा, पावर ट्रांसमिट कैसे करेंगे हम, टार्क द्वारा करेंगे, तो उसमें ट्विस्टिंग आ जाएगी, ठीक है। तो लोड जो वियर करने की जो होती है, जो रेजिस्टेंस प्रॉपर्टीज, ये होनी चाहिए इसमें, ठीक है। ये सारी चीज़ें है। अब देखिए, हम जानते हैं कि जो मटेरियल यूज करेंगे इसमें हम लोग फोर्टी सी एट ऑर्डिनरी में यूज करेंगे, forty C eight, five, forty five C eight, fifty C four and fifty C eight, sorry fifty C twelve का यूज करेंगे हम मटेरियल नॉर्मली। तो सी क्या है, कार्बन, ठीक है। तो चलिए बताऊंगा बताऊंगा माइल्ड स्टील कैसे यूज किया जाता है और माइल्ड स्टील किस लिए यूज किया जाता है, निकल क्रोमियम कैसे यूज किया जाता है, ठीक है, ठीक है। इसको मैं मिटाऊं मिटाऊं, चलिए मिटाता हूं मैं इसे। और इसके बाद बहुत ही आसानी से पढ़ो, शांति से पढ़ो, और मान लो मैं धीरे धीरे पढ़ा रहा हूँ तो इसकी अपनी स्पीड बढ़ा लो, 1.5 कर लो, ठीक है। और जिसको इस पर ही अच्छा है, अच्छी बात है भाई। अब ऑर्डिनरी शाफ्ट के लिए हम लोग जो यूज करते हैं मटेरियल, लिखेंगे इसमें the material used for ordinary shaft is forty C, forty C eight, इस तरह लिखो, forty C eight, forty five C eight, fifty C four and fifty C twelve, ठीक है। ये हम यूज करते हैं किसके लिए, ऑर्डिनरी शाफ्ट के लिए, सिंपल शाफ्ट के लिए, ठीक है। Forty C eight, forty five C eight, fifty C twelve, fifty C twelve दोनों लिख दिए क्या, fifty C four and fifty C twelve, ठीक है। ये सब A S M E, A S M E एक जो है American society of machine mechanical engineering, A S M E याद रखिएगा, American society of mechanical engineering, ये सब ये सब तय करती हैं, ठीक है। तो इंडियन स्टैंडर्ड डिजाइन क्या होती है, इंडियन स्टैंडर्ड डिजाइन, और मान लो ये फोर्टी सी एट है तो इसका वो अल्टीमेट टेंसाइल स्ट्रेस यानी कि यूटीएस क्या है इसकी, और यील्ड स्ट्रेंथ इसकी क्या है, आप नोट कर लीजिए, ठीक है। तो इंडियन स्टैंडर्ड डिजाइन, इस ये जो बोला जाता है इसको इंडियन स्टैंडर्ड डिजाइन बोला जाता है। तो इंडियन स्टैंडर्ड डिजाइन, इसको इसके बाद लिख लेंगे ultimate tensile stress, ultimate ultimate tensile stress, strength, stress नहीं स्ट्रेंथ, स्ट्रेंथ, और इसके बाद हम यील्ड स्ट्रेंथ। तो ये याद रखना पड़ेगा आपको, पूछ लेता है कभी कभी, ठीक है, ऐसे सी जी आई वगैरह में और भी पूछ लेता है, ठीक है। ये आपको मेगा पास्कल में दिया जाएगा। मेगा पास्कल आप समझ रहे हैं ना, mega pascal, mega pascal, one mega pascal is equal to ten to the power six क्या हो जाएगा, न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, ठीक। पास्कल को मतलब न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, समझ में आ रहा, ठीक है। तो यूनिट का भी विशेष ध्यान रखेंगे। आप रेड से लिखूं क्या, यूनिट का विशेष ध्यान आप लोग जरूर रखिएगा। बॉक्स बनाइए इसको इस तरह से। फोर्टी सी एट, इसका कितना होता है, 560 से 670 तक, 560 से 670, और ये होता है 320 मेगा पास्कल। 45 सी एट, 610 से 700, और ये होता है 350, 320 लिख दिया, 350। ये हो गया फिफ्टी सी फोर, ये होता है 640 से 760, ये क्या 700 होगा ना, 640 से 760, और ये होता है 370, यील्ड स्ट्रेंथ इसकी होती है 370 मेगापास्कल। फिफ्टी सी ट्वेल्व, इसकी जो होती है 640 760, ये हो जाएगा 700 मिनिमम होता है और हाईएस्ट जहाँ तक चले जाओ 700 मिनिमम, और यील्ड स्ट्रेंथ जो होता है 370, तो ये हो जाएगा 20 50 70, यानी कि 90, 390 इसका होता है, 390 मेगापास्कल, ठीक है। इसको नोट कर लेंगे। अब हम मैन्युफैक्चरिंग जो शाफ्ट की मैन्युफैक्चरिंग करेंगे वो कैसे करेंगे ये मैं आपको बताऊंगा। नोट किए गया, मिटाऊं इसे, नोट कर लीजिए। चलिए मैं इसे मिटाता हूँ। तो अब शाफ्ट की मैन्युफैक्चरिंग कैसे करेंगे, तो एक होगी हॉट रोलिंग और एक होगी कोल्ड रोलिंग रोलिंग। तो हॉट रोलिंग और कोल्ड रोलिंग से हम शाफ्ट की मैन्युफैक्चरिंग वगैरह करेंगे, ठीक है।
Manufacture of shaft, manufacturing of shaft, manufacturing of shaft, it is generally manufactured, it is generally manufactured, manufactured, ठीक है, by hot rolling, hot rolling और कोल्ड रोलिंग, ठीक है, hot rolling and cold rolling now cold drying, इसको ऐसे ले लो, it is, uh, generally manufactured by hot rolling and finished to size, hot rolling and गलती बोल दिया क्या, and finished to size, size by cold drying और by cold drying और, और क्या tuning and grinding, cold drying और ट्यूनिंग एंड ग्राइंडिंग। अगर आप मेरी वीडियो देख रहे हैं भैया, यहाँ तक पहुँचे हैं, तो ट्यूनिंग आप कमेंट में बोलिएगा कि ट्यूनिंग किसे कहते हैं, ट्यूनिंग को का आप, अ, परिभाषा आप हमें आप कमेंट में लिख करके ज़रूर बताइएगा, ठीक है, ट्यूनिंग क्या होती है यहाँ पे, ठीक है। तो कोल्ड रोल जो शाफ्ट होता है आर स्ट्रांगर, स्ट्रांगर देन, ठीक है, हॉट रोल्ड। कोल्ड रोल जो शाफ्ट होता है, अ, stronger than hot rolled, but जो होता है इसमें स्ट्रेसेस जो होती है कोल्ड रोल में वो क्या होती है, ज़्यादा होती है, और वही हॉट रोल हम कर लेंगे तो स्ट्रेसेस क्या होती है, अ, निकल जाती है बाहर, ठीक है। स्ट्रेस निकलने का मतलब क्या होगा यहाँ पर, उम, कुछ और हो ये होता है, उम, याद नहीं आ रहा। तो जो हॉट रोल में जो होता है तो हम क्या करें, स्ट्रेसेस जो होती है अंडर अनडिजायरेबल जो स्ट्रेसेस होती है वो बाहर निकल जाती है, ठीक। तो लिख लेंगे the cold roll shaft are stronger than hot roll shaft but with higher residual stresses. जो कोल्ड रोल शाफ्ट में होगा वो हायर रेसिडुअल स्ट्रेस होंगे। अब हम बात करेंगे, अब तो मैन्युफैक्चरिंग हो गई, मटेरियल की बात हो गई, मटेरियल के प्रॉपर्टीज हो गई। अब हम बात करेंगे कि भाई शाफ्ट जो होगा होता है वो शाफ्ट कितने टाइप का होता है, ठीक है। तो इसके बारे में हम बात करेंगे कि शाफ्ट जो होता है वो कितने टाइप के होते हैं। तो जो शाफ्ट होता है वो बेसिकली दो टाइप का होता है, एक मशीन शाफ्ट होता है और एक होता है पावर transmission shaft होता है, ठीक है। एक होता है मशीन शाफ्ट और एक होता है पावर transmission shaft होता है। Standard size of transmission shaft वगैरह के स्टैंडर्ड साइज भी होती है, ठीक है। तो इसमें लिख लेते हैं Types Of Shaft में, Types Of Shaft नोट जरूर बनाइए, Types Of Shaft, ठीक है। There are two important types of shaft, there are two important types of shaft. पहला, पहला क्या है भैया? मशीन शाफ्ट, और दूसरा जो है पावर transmission shaft, ठीक है। तो मशीन शाफ्ट जो होता है, the shaft from an integral, यानी कि अंदर जो होता है integral part of the machine itself, यानी कि मशीन के जो अंदर होता है, जो शाफ्ट लगा होता है उसे हम मशीन शाफ्ट बोला जाता है, उसे हम मशीन शाफ्ट बोलते हैं। बट जो transmission shaft होता है, पावर transmission shaft होता है, this shaft transmit power between the source and the machine, ठीक है, एब्जॉर्बिंग पावर, ठीक है। तो मशीन से जो पावर ट्रांसमिट करते हैं तो मशीन से पावर ट्रांसमिट कर, करेंगे और जहां हमें पावर ट्रांसमिट करना होगा, ठीक, कोई बात नहीं। जैसे एग्जांपल में लेंगे तो सेंटर शाफ्ट होगा, लाइन शाफ्ट होगा, ओवरहेड शाफ्ट होगा, ऑल फेसिंग शाफ्ट होगा, transmission shaft होगा, इनपुट शाफ्ट होगा, आउटपुट शाफ्ट होगा, और एक बीच में जो होता है उसे क्या बोलते हैं, काउंटर शाफ्ट होता है, काउंटर शाफ्ट, ये सारी चीज़ें होंगी। transmission shaft के एग्जाम्पल है ये। और मशीन शाफ्ट में, मशीन शाफ्ट जो होता है, मशीन शाफ्ट में आप देखे होंगे क्रैंक शाफ्ट जो होता है वो क्या होता है, मशीन के अंदर होता है। वो क्या होता है, वो मशीन का ही एक पार्ट होता है, ठीक है। तो इसमें हम क्या मशीन शाफ्ट में लिखेंगे, the shaft from an integral part of the machine itself, the shaft from an integral part of machine itself. Machine shaft के बारे में ये लिख लेंगे, एग्जाम्पल क्रैंक शाफ्ट डाल देंगे, ठीक है। transmission shaft में क्या लिखेंगे, this shaft transmit power, transmit power between the source and the machine absorbing power, ठीक है। उसमें लिख लेंगे centre, centre shaft, line shaft, इसके बाद ओवरहेड शाफ्ट, बहुत सारी शाफ्ट, ठीक है, input shaft, output shaft, counter shaft, ठीक है, ये सारी चीज़ें लिख लेंगे। अब ये बताऊंगा कि भाई इनपुट आउटपुट काउंटर शाफ्ट ये सब कहाँ कहाँ यूज होने वाली है, ये सारी चीज़ें अभी आगे आएगी। आ, अब, अब हम लिख लेते हैं standard size of the shaft. तो स्टैंडर्ड साइज शाफ्ट की क्या क्या होती है, ये सारी चीज़ें आप नोट कर लेंगे और इसको याद रखना है, ठीक है। मिटा रहा हूँ इसे, तो नोट करेंगे standard size of the shaft. Standard size तो होती है भैया इस शाफ्ट की, ठीक है। तो standard length of the shaft जो होती है 5 मीटर, 6 मीटर एंड 7 मीटर होती है। लेंथ की बात करें तो standard length of the shaft is 5 metre, 6 metre and 7 metre also, ठीक है, कोई बात नहीं। अब डाया की बात करें, ठीक है, तो डाया की बात करें, ये देखो शाफ्ट जो होते हैं कुछ इस टाइप से होते हैं, तो ये इसकी डाया अलग हो गई, ठीक है, कैपिटल डी मान लेते हैं। और यहाँ से स्टेप टर्निंग कर दी जाती है, स्टेप टर्निंग कर दी जाती है तो इसकी डाया अलग होगी, ये स्मॉल डी मान लेते हैं। बातें समझ आ रही है, ठीक है। तो लिखेंगे फर्स्ट जो होगा 25 M M to 60 M M, 25 M M to 60 M M क्या होगा, ये इसमें जो होगा 5 एम एम तक स्टेप्स लिख सकते हैं, with 5 M M steps, with 5 M M steps, with 5 M steps, ठीक है। तो स्टेप टर्निंग आप स्टेप वगैरह जान ही गए कि स्मॉल डाया और ये बिग डाया, ठीक है। दूसरा आ, इसमें जो होगा सिक्सटी एम एम टू एक सौ दस एम एम डया है भैया, sixty M M to one hundred ten M M with ten M M steps, ठीक है। तीसरा जो होगा सिक्सटी एम एम एक सौ दस M M to one forty M M, एक सौ दस M M to one forty M M with पंद्रह एम एम स्टेप्स, ठीक है। अब देखिए एक सौ चालीस एम एम, अगला जो है एक सौ चालीस एम एम टू पाँच सौ एम एम, एक सौ चालीस M M to five hundred M M with twenty M M steps. ये जो है इसके स्टैंडर्ड जो होते हैं शाफ्ट होते हैं, स्टैंडर्ड शाफ्ट होते हैं, उसके ये सारे डया है और इसकी लेंथ है, ठीक है। तो स्टेप आप जान ही गए कि ये फाइव एम एम स्टेप्स क्या है, टेन एम एम स्टेप्स क्या है, पंद्रह एम एम, ये ट्वेंटी एम एम, ठीक है। तो इसको आप नोट कर लेंगे। आगे में है जो shafts में स्ट्रेस जो उत्पन्न होते हैं वो कौन-कौन से स्ट्रेस होते हैं, ठीक है। तो शाफ्ट में कौन-कौन से स्ट्रेसेस होते हैं, मिटाऊं इसे, मैं इसे मिटाता हूं। अब देखते हैं शाफ्ट में stresses. Stresses इन shafts, तो शाफ्ट में जो stresses होती है वो शियर स्ट्रेस एक तो उत्पन्न हो जाएगा, तो किसके लिए, कैसे, तो शियर स्ट्रेस जो उत्पन्न होगा ड्यू टू transmission ऑफ क्या होगा, टॉर्क। तो शियर स्ट्रेस जो उत्पन्न होगा, shear stress due to transmission of torque, ठीक है। जो शियर स्ट्रेस उत्पन्न होगा इसमें वो टॉर्क के transmission से उत्पन्न होगा, ठीक है। या फिर लिख लेंगे ड्यू टू टॉर्सनल लोड भी बोल सकते हैं इसको, ड्यू टू टॉर्सनल लोड, ठीक है। बेंडिंग stresses या फिर लिखेंगे आ, हाँ, बेंडिंग स्ट्रेसेस, बेंडिंग स्ट्रेस ये किसके कारण होगा, ये किसके बेंडिंग स्ट्रेस होगा ड्यू टू कंप्रेसिव और टेंसाइल क्या होगा, फोर्स, ठीक है। तो बेंडिंग स्ट्रेसेस, स्ट्रेसेस यानी कि टेंसाइल और कंप्रेसिव, टेंसाइल और compressive, compressive due to force acting upon machine element, due to force acting और machine elements, due to force acting on machine elements like gear, उस पर गियर होंगे, गियर होंगे, स्लीव होगा, पुली, ठीक है, पुली, ईटीसी, बेल्ट, ये भी हो सकता है, ठीक है। और शाफ्ट की, शाफ्ट की भी तो वेट अपना होगा, ठीक है, and due to the weight of the shaft itself and due to weight of shaft itself, उस शाफ्ट की तो अपनी भी तो वेट होगी, तो उसके कारण भी तो ये जो होगा बेंडिंग स्ट्रेसेस उत्पन्न होगा, ठीक है। हम्म, ठीक है, चलिए, तो इतनी चीज़ें आप नोट कर लेंगे और आज का लेक्चर बस मैं यहीं पर समाप्त करना चाहूँगा। और इसके बाद नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग पढ़ेंगे maximum permissible working stress for transmission shaft, design of shaft और shaft subjected to twisting moment only, shaft subjected to twisting moment हो गया और बेंडिंग मोमेंट ओनली, ठीक है, shaft subjected to twisting moment only, shaft subjected to bending moment only, इस पर हम चर्चा करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। तो आप जानते हैं कि करना क्या है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो कृपया वीडियो को लाइक करें एंड शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें सपोर्ट करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय।